Hello Friends, मेरा नाम है Dhiraj Kumar और मैं आप सब लोगों का स्वागत करता हूं इस क्लास में। आज का हमारा टॉपिक क्या है, देखिए आज का हमारा टॉपिक है new pattern coding and decoding. आपको पता होगा प्रीवियस जो हमारी क्लास हुई थी उसमें मैंने New Pattern के Coding Decoding के कुछ Concepts बताए थे। उन्हीं Concepts को कुछ आगे बढ़ाएंगे, मतलब कि उसमें पूरे Concepts नहीं करवाए थे मैंने, कुछ करवाए थे, बाकी जो बचे हुए Concepts हैं वो इस क्लास में करेंगे। देखो इस क्लास में क्या है, देखो मैंने ये क्लास स्टार्ट करी है Coding Decoding की। इसके अंदर मैं आपको Coding Decoding के हर तरह के क्वेश्चन कराऊंगा, चाहे आपके प्री लेवल हो या मेंस लेवल हो। देखिए मेरी इसमें अभी तक फोर क्लास हो चुकी हैं। फर्स्ट क्लास जिस स्टूडेंट ने देखी होगी उनको पता होगा, जिन्होंने नहीं देखी है तो वो इन क्लासों को जाके देख ले। पहली क्लास में मैंने आपको बताया था कंडीशन सब्सटीट्यूशनल कोडिंग, यानी कि जो चाइनीज़ डिकोडिंग Coding Decoding कहते हो ना, जो आपकी प्री लेवल में आती है, मोस्टली प्री में ही आती है, वो मेंस में तो आएगी नहीं। और सेकंड मैंने कराया था आपका बाइनरी कोडिंग। थर्ड वाली क्लास में मैंने करवाया था आपका कौन सा, ये क्या कहते हैं, कंडीशनल कोडिंग। फोर्थ क्लास में ये करे थे new pattern coding and decoding concepts, और जो बचे हुए Concepts हैं वो आज हम डिस्कस करेंगे। ये देखिए इसके अंदर सबसे पहले हम पढ़ते हैं, इसके अंदर ये हमारा पार्ट नंबर टू है। ये देखिए ये मेरी एक क्लास चल रही है जिस स्टूडेंट को मतलब कि पजल्स करनी है, हंड्रेड प्लस बैंक और पीओ की पजल्स। इसके अंदर आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी सारी क्लासें हो चुकी हैं, क्योंकि पज़ल तो आपकी एग्ज़ाम में आती है, ज़रूरी है ये करना, तो उसको कर सकते हैं। देखो हम सीधा आज चलते हैं। देखिए अभी तक क्या था हमारा, जो क्या कहते हैं, हम शायद सिक्सटीन पॉइंट कर चुके थे या सेवनटीन पॉइंट है, ठीक है। अब देखो इसके अंदर कुछ वर्ड दिए हैं, जैसे कीप दिया है, इट दिया है, गुड दिया है, नन दिया है। तो देखो कीप का कोड यही है जो इसके सामने लिखा है, फिलहाल मैंने ऐसे ही लिखा है। कीप से आपको इलेवन पी बनाना है, इट से बनाना है ट्वेंटी आर, गुड से बनाना है ट्वेंटी थ्री टी और नन से बनाना है आपको ट्वेंटी थ्री एम। तो देखो आपने अगर पिछली क्लास में अगर पढ़ा होगा, आपने वो रिवीजन क्लास करी होगी, तो ये इजीली क्वेश्चन कर पाओगे। तो आपको करना सही तरीके से रिवाइज करा है तो आप थोड़ा वीडियो पॉज करके देखना, नहीं तो मैं इस क्वेश्चन को बताता हूँ कैसे करते हैं। देखो सबसे पहले तो हम इसमें जाएंगे नंबर्स में, eleven twenty twenty third twenty three, मतलब हो सकता है किसी का इसमें प्लेस वैल्यू दे रखा हो, ठीक है, और पी आर तो उसकी ठीक है, इसमें लेटर दिए हैं। तो देखो क्या तरीका होता है, सबसे पहले मैं इसके अंदर छोटा वर्ड ले लेता हूँ, जितना छोटा वर्ड लूँगा ना मेरे को करने में आसानी होगी। मैंने लिखा इट, आई टी, आई का क्या होता है प्लेस वैल्यू नो, टी का क्या होता है बीस। तो देखो बीस इसके अंदर दे रखा कहीं, हाँ हाँ हो सकता है लास्ट का इसने प्लेस वैल्यू दे रखा हो, ठीक है। पर इधर मैं गया, जैसे ही मैं डी पे गया, इधर प्लेस वैल्यू हमारा लास्ट का नहीं है, तो ये हमारा कॉन्सेप्ट गलत हो गया, ठीक है। अब बनाना तो इसी से हमें, इससे हमें क्या बनाना है, ट्वेंटी बनाना है, आर बनाना है। तो देखो आर, आर देखो आप, देखो आर सीधा नहीं है, तो हो सकता है किसी का अपोजिट दिया हो। आपको पता होगा आई का अपोजिट आर होता है, यानी कि फर्स्ट का अपोजिट आर है, तो आर, हाँ तो ये है ना, देखो ये इस तरीके से ट्वेंटी are, एक मिनट इरेज कर लेते हैं इसको दोबारा। मैंने लिखा ना I T it, आई का क्या था, हाँ सही लिखा था मैंने, आई का था नौ और इसका बीस, जोड़ने से तो बीस आएगा नहीं, सीधा बीस दे नहीं रखा था, लास्ट का इधर मैच नहीं हो रहा। तो देखो हम नंबर पे चलते हैं पहले, हम उस पर नहीं चलते। तो देखो टी है, टी का अपोजिट क्या होता है, टी का अपोजिट होता है आपका, टी का अपोजिट क्या होता है, जी होता है, जी सेवन पे आता है, ठीक है। मतलब ये भी नहीं हो रहा, उसमें और दिमाग लगाते हैं क्या हो सकता है इसका। नंबर हमें मैच नहीं कर रहे, देखते हैं इससे। देखो इट से हमने बनाया ये ट्वेंटी आया, आर कितने पे आता है, आर आपका आता है, आर ही दे रखा है ना, आर अठारह पे आता है। अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है, अठारह पे आता है ना आर, आर अठारह पे आता है, तो आर किसका अपोजिट हो सकता है, आई का, ठीक है, ये फर्स्ट का अपोजिट लग रहा है। और जी कितने पे आता है, सात पे, जी का अपोजिट होता है टी, हाँ ठीक है। एन का अपोजिट एम, के का अपोजिट पी। तो हमें मतलब कि इसके अंदर हमारे लेटर तो मिल गए, फर्स्ट का अपोजिट इसने दे रखा है, वो यहाँ पर दे रखा है इसने लेटर। अब नंबर देखने हैं, देखो इसमें देखो नन में ई का अपोजिट कितना होता है, वी, तो वी की बाईस, ठीक है। डी का अपोजिट चार, डी चार पे आता है ना, डी का अपोजिट आता है डब्ल्यू तेईस। टी का अपोजिट क्या होता है, टी का अपोजिट होता है, टी का अपोजिट होता है टी है ना सेवन, ये देखो शायद मिसप्रिंट हो गया। पी का अपोजिट क्या होता है, पी का अपोजिट होता है आपका ग्यारह। तो इसके अंदर देखो ये यहाँ से यहाँ तक लेते हैं, इसको इरेज करते हैं, इसको छोड़ दो फिलहाल, ये शायद मिसप्रिंट हो गया। मतलब इसमें क्या करा है, जो इसने नंबर लिए हैं, नंबर लास्ट लेटर का अपोजिट करके उसका प्लेस वैल्यू लिख दिया। और इसके अंदर क्या करा है इसने, अल्फ़ाबेट में मतलब कि लेटर में फर्स्ट का अपोजिट करके लिख दिया है। देखो यहाँ पर मैंने आंसर दिया है इसका, ये देखिए opposite of last letter place value, ठीक है, और अपोजिट ऑफ फर्स्ट लेटर, इस तरीके से आएगा। अब नेक्स्ट पे चलते हैं। देखो ये है, ये हमने लास्ट क्लास में आपके सिंबल वाले पर बताए थे मैंने, सिंबल किस बेसिस पे आया। सबसे पहले आप सिंबल देख लो, कभी भी दो सिंबल हो, देखो एक दो ही सिंबल है ना, एक तो हैश दे रखा है, एक परसेंटेज दे रखा है, तो आपको इसी सिंबल में करना है। मैंने आपके सिंबल के Concepts बताए थे, दो चार ही लॉजिक लगते हैं इसके अंदर सिंबल जब दो हों तो। पहला तो लॉजिक होता है या तो आपका वर्ड क्या कहते हैं अल्फ़ाबेट या कॉन्सोनेंट कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रहा हो। तो देखो ई इसके अंदर है, ई ई क्या है, वोवल है, बाकी क्या है हमारे कंसोनेंट एम बी कंसोनेंट एच बी। देखो वोवल से स्टार्ट हो रहा है तो उसने क्या करा, परसेंटेज ले लिया, कंसोनेंट से हैश ले लिया, ये हो गया, ईजिली हो गया हमारा, ठीक है। अब हम चलते हैं किस पे, ये सात, सात कैसे आ सकता है? देखो सात आप देखो सारे सारे छोटे छोटे हैं, सात है, पाँच है, उन्नीस है, पच्चीस है। सात किसकी प्लेस वैल्यू होती है? जी की, शायद हो सकता है लास्ट की दे रखा हो। ई किसकी होती है? पाँच की, एस नाइनटीन की, वाई फिफ्टीन की। तो हमें क्या पता चला, इसने जो सिंबल यूज़ करे हैं, सिंबल यूज़ करे हैं, अगर वर्ड आपका वोवल से स्टार्ट होता है तो परसेंटेज, और आपका कंसोनेंट से होता है, कंसोनेंट से होता है तो हैश, और बाकी जो नंबर आए हैं आपके नंबर जो डिजिट आए हैं तो लास्ट की प्लेस वैल्यू, लास्ट की प्लेस वैल्यू। इसका आंसर देखते हैं। देखो यहाँ पर दिया होगा, ये देखो मैंने लिख रखा है नंबर किस है, किस तरीके से है, last letters of words place value, last की प्लेस वैल्यू ले ली, और सिंबल में if word started with vowel hash, consonant से तो हैश है, और वैसे उसका डॉलर है। अब देखो ये है थर्ड क्वेश्चन है, देखते हैं इसमें क्या लॉजिक लगाया है। देखो म्यूजिक से आपको ये बनाना है, then से ये बनाना, नेचुरल से ये, मेडिटेशन से ये। तो देखो इसके अंदर किस तरीके से होता हो, हो सकता है। सबसे पहले मैं नंबर देखता हूँ इसके अंदर। देखो नंबर मुझे कुछ जाने पहचाने से लग रहे हैं, twenty one five twenty one nine. मैंने आपको लास्ट में भी मतलब जब प्रीवियस क्लास में एक कॉन्सेप्ट कराया था उसमें मैंने आपको वोवल का बताया था, ये आपको याद होना चाहिए, ए ई आई ओ यू. देखो मैं बताता हूँ यहाँ, ए ई आई ओ यू, एक पाँच नौ पंद्रह इक्कीस। ये इस वोवल पे बहुत वो बनाता है क्वेश्चन। तो देखो वोवल का ही मुझे लग रहा है, ये किसका दे रखा है, नाइन का, पहले नाइन का नहीं है, ये है ट्वेंटी वन का, यू का मतलब यू का ट्वेंटी वन, और पाँच किसका है, ई का, एक ए का, नहीं नहीं ये गलत हो गया, ये ये है यू का, अभी हम वो देख रहे हैं ना नंबर, और नाइन किसका है, आई का, आई तो इधर भी है इधर भी है, पर हम यहाँ से कुछ कोशिश करते हैं। देखो इसमें you they रखा है, आई दे रखा है, तो हाईएस्ट वोवल का इसने प्लेस वैल्यू लिया है। यहाँ पर then में तो एक ही है तो इसने ई का ले लिया। नेचुरल में देखोगे देखो ए भी है वोवल, you भी है और ए भी है, ए दो बार है, यू है तो यू का ले लिया। मेडिटेशन में देखोगे तो ई ए ए नहीं है, ई है आई है तो आई लिया है। मतलब कि हमें नंबर तो ईजिली मिल गया। नंबर किस तरीके से मिला, हाईएस्ट का, हाईएस्ट वोवल का प्लेस वैल्यू। अब हम चलते हैं किसके ऊपर, क्या कहते हैं आपके लेटर पे। ये देखो क्या लिखा है, सी एच ए सी। देखो इसमें सी कहीं दे रखा है, हाँ इसमें ये रहा सी, ये हो सकता है, एच है ये रहा, और इसके अंदर ए, ये वाला भी हो सकता है, ये वाला भी हो सकता है, और सी है, हाँ इसमें सी एक है। तो देखो क्या देखने से क्या पता चल रहा है, इसमें सी लास्ट का है, इसमें देखो एच पहले का है, तो लास्ट और फर्स्ट का तो ऐसा कोई चक्कर है नहीं। तो आप इसमें पढ़ो, देखो म्यूजिक है, म्यूजिक में जो क्या कहते हैं लोएस्ट कंसोनेंट, हाँ लोएस्ट कंसोनेंट हो सकता है, ठीक है। इसमें जाओगे देखो इसमें क्या है, एच में, Then में एच भी लोएस्ट कंसोनेंट है, ठीक है, पर इधर गए देखो जो स्टूडेंट जल्दी जल्दी कर देगा वो गलत कर देगा, आपको पूरा पढ़ना है। इसमें कंसोनेंट नहीं आया, इसमें ए आया है, और इसमें देखोगे इसमें लोएस्ट कंसोनेंट, तो इसमें क्या चक्कर है, इसमें ये दे रखा है जो लोएस्ट क्या कहते हैं अल्फ़ाबेट है, ना तो इसमें कंसोनेंट है ना वोवल है, जो अल्फ़ाबेट है मतलब कि जो सबसे कम का है ए से लेकर जेड तक वो दे रखा है, मतलब सी सबसे कम है इस पर सी आ गया, इधर एच आ गया, इधर ए आ गया, इधर सी आ गया। देखो इसका आंसर यहाँ पर दिया हुआ है, क्या लिखा है, highest vowels word place value, ये तो नंबर आ गया। लोएस्ट लेटर ऑफ वर्ड, मतलब जो वर्ड में लोएस्ट लेटर है, लोएस्ट लेटर है ना जो वर्ड में है, अल्फ़ाबेट है, वो उसका दिया है। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन बन सकता है। अब मैं नेक्स्ट पे चलता हूँ। नेक्स्ट इसको देखो, इसके अंदर दो लाइन का दिया है, ये इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले देखो जब भी सिंबल आए और सिंबल चेक करो कितने हैं, देखो डॉलर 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 एक symbol, at the rate at the rate dollar at the rate. तो देखो इसमें दो सिंबल है, लॉजिक वही होगा, या तो फर्स्ट का इसने दे रखा होगा, ये देखो ये किससे चालू हो रहा है, कंसोनेंट, ये वोवल, कंसोनेंट वोवल, मतलब कंसोनेंट वो वोवल कंसोनेंट कंसोनेंट, मतलब तीन कंसोनेंट से और एक वोवल से, मगर इधर तो अलग साइन होना चाहिए था ना, अगर वोवल कंसोनेंट से वो डिसाइड करता, तो ये हमारा लॉजिक हो गया गलत, ठीक है। इसमें देखो, इसमें भी देखो ई जी ई ये भी गलत हो गया। अब हम क्या करते हैं इसके अंदर आ, लास्ट का करके देखते हैं, लास्ट का क्या पता लास्ट का वर्ड हो। देखो ये क्या दे रखा है, कंसोनेंट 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 कंसो, ये वोवल, फिर गलत हो गया, ये तो सारे सेम है, ये भी गलत हो गया। देखो जो हमारे लॉजिक जो बहुत यूज़ करता है एग्जामिनर, वो दोनों फेल हो गए। मैंने आपको एक लॉजिक और बताया था, counting of letter of word count करो। देखो इसमें कितने, नीदर में एक दो तीन चार पाँच छः सात, इसमें तीन, फॉलोइंग में एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, बैलेंस में एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। इस तरीके से एक दो तीन चार पाँच छः, बेटर में छः ही है ना, तो दो चार छः, इसमें चार। इंग्लिश में कितने, दो तीन चार पाँच, दो तीन चार पाँच छः सात, नन में है चार। देखो इस अब हमें क्लियर हो गया। देखो अगर काउंटिंग ऑफ लेटर, वर्ड का काउंटिंग ऑफ मतलब लेटर काउंट करेंगे, अगर वो ऑड है तो देखो इसने हैश ले रखा है, देखो सेवन में ही आया, एट द रेट थ्री में भी आया, नाइन में भी, नाइन में। इधर सिक्स आते ही इसने क्या कर दिया, देखो एट द रेट ले दिया, इधर डॉलर था, इधर देखो इवन आते ही क्या करा इसने, एट द रेट दिया। ऑड में कितना लिया हैश, और इवन में ये, तो इससे हमें सिंबल तो मिल गए। सिंबल से हमने क्या डिसाइड करा, जब counting of letter of word कितने क्या है, इवन है, इवन, तो इसने की लिया है हमारा एट द रेट. और जब ऑड है तो ऑड में क्या लिया है इसने, डॉलर। तो ये हमें लॉजिक मिल गया, आप साइड में लिख सकते हैं। अब बात आती है हमारे नंबर की। देखो जैसे ही मैंने नंबर देखो पाँच एक सात एक, पाँच एक से तो मेरा दिमाग लगा वोवल हो सकता है, पर जैसे ही सात आया तो शायद ये लॉजिक गलत हो गया। अब देखो पाँच पे किस कितने पर आता है, देखो ये छोटे छोटे है, देखो पाँच कितने पर है, ई पर आता है। देखो इन दोनों ई में से कोई सी भी आ सकता है। ए है एक पर, ठीक है। सात कितने पर आता है, जी पर। एक कितना आता है, ए पर। अभी कुछ समझ नहीं आ रहा, आगे देखते हैं। बी का दो होता है, ई का पाँच, ई इसमें कहीं इसमें ई एक पाँच, ई पाँच, मतलब कि है तो इस तरीके से, मगर किस तरीके से लिया है इसने। अब इसको समझने की कोशिश करते हैं क्या है इसके अंदर लॉजिक। देखिए सबसे पहले मैं एंड लेता हूँ, इसमें शायद सबसे छोटा इसने लेटर लिया उसका हो सकता है, ठीक है। फॉलोइंग में सबसे छोटा कौन सा होता है, जी होता है, एफ के बाद जी होता है, इधर देखो एफ जी, ये गलत हो गया, ये तो गलत ही हो गया हमारा लॉजिक। इसमें आएगा तो इसके अंदर क्या आना चाहिए था, एफ आना चाहिए था ना छः नंबर पर, तो ये गलत हो गया, इस तरीके से नहीं है ये। तो अब आप क्या करोगे, वोवल वोवल वाला लो, ये वोवल इसको समझो, इसमें लिया है ए, ठीक है। इंग्लिश, इंग्लिश को करोगे ई एन जी ई, देखो ई जी कितने पे आता है, सात पे, इसमें इस तरीके से ही। तो शायद ये लॉजिक हो सकता है जो इसने मतलब कि वोवल से स्टार्ट है उसमें सब लोएस्ट वोवल लिया है इसने मेरे हिसाब से। और देखो इसमें देखो जैसे कि ये चलते हैं हम गोन पे चलते हैं, गोन पे चलोगे तो आप इसके अंदर क्या है, जी ओ एन ई, इसमें पाँच लिया है। काफ़ी देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या है, ये भी नहीं हो रहा। बैलेंस में देखो ए है कहीं, हाँ ये है, हाँ जी जी क्या है इसके अंदर, पाँच दो, इसको मैं दोबारा करता हूँ। ये देखो कौन है, इसमें पाँच ले रखा है, ठीक है। इंग्लिश में इसने ई ले रखा है पहला वाला, इसमें लास्ट वाला ले रखा है, बैलेंस में ए ले रखा है, एक ओ एक दो तेरी, देखो बहुत अच्छा लॉजिक है इसके अंदर। देखो मेरे से भी स्किप हो गया, अब मेरे को मिल गया शायद। आ, ई, नहीं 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 अब भी नहीं मिला यार। चलो इसका देख लेते हैं लॉजिक क्या है, टाइम बर्बाद करे हुए।
ये देखो इसमें दे रखा है, क्या लिखा है, lowest letter place value. Lowest letter place value क्या, ई का है, ए का है, ये देखो जी, ये गलत हो गया मिसप्रिंट, शायद इसलिए नहीं बन पाया मेरे से, ये गलत लिखा हुआ है, यहाँ पर सिक्स आना चाहिए, यहाँ पर ए आ जाएगा, यहाँ ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी, मतलब ये मिसप्रिंट हो गया बनाने में, यहाँ पर सिक्स आना चाहिए था। चलो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं, इसको छोड़ देना। अब देखो यही सेम क्वेश्चन है। अब देखो इसके अंदर क्या दे रखा है, देखो नीदर कैसे ये बनाना है, एंड से ये, फॉलोइंग से ये और बैलेंस से ये। तो देखो इसके अंदर नंबर देखो, नंबर लेते हैं, उन्नीस है ए का, देखो थर्टी नाइन आया, जैसे ही थर्टी नाइन आया, नाइन आया, मैं अब समझ आ गया कि थर्टी नाइन कुछ एडिशन से ही आएगा, ठीक है, सब्सट्रैक्शन से थर्टी नाइन नहीं आ सकता, क्योंकि देखो छब्बीस है, छब्बीस सबसे बड़ा नंबर है, उसमें से वन माइनस करोगे तो कितना आएगा, पच्चीस आएगा ना, सब्सट्रैक्शन से नहीं आ सकता। ये तरीका होता है चेक करने का। थर्टी नाइन कैसे ले सकते हैं, थर्टी नाइन देखो, हाँ ये देखो इस तरीके से, देखो इसने क्या करा है, ओ ओ आई, ओ कितने पे आता है, पंद्रह पे, दो बार है तो तीस और एक नौ, मतलब इसने करा जो वोवल है ना हमारे वोवल को प्लस करके लिख दिया। इसमें चेक करते हैं, देखो एक ए दे रखा है, एक पाँच छः और इधर सात आना चाहिए इस तरीके से, ठीक है, और इधर एक आएगा, इधर देखो उन्नीस, तो मतलब कि काउंटिंग ऑफ वोवल करके इधर आपका आएगा। और देखो इसमें वो है क्या कहते हैं, लेटर किस तरीके से आया, डब्लू आया, डब्लू आया, इसमें डब्लू बनाने की कोशिश करते हैं, ए एन डी, डी का उल्टा क्या होता है, डब्लू लास्ट का, ठीक है। जी का क्या आता है, सेवन, ई का क्या होता है, we, are का क्या होता है, आई। हाँ मतलब ये देखो लेटर तो आसानी से मिल गए, लास्ट का अपोजिट करके और वोवल का एडिशन करके नंबर आया। देखो यहाँ पर मैंने लिख रखा है इसका सम ऑफ वोवल करके नंबर आएंगे और अपोजिट लेटर करके यहाँ पर वर्ड आएंगे। नेक्स्ट पे चलते हैं, ये देखिए ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, क्या लिखा है, गवर्नमेंट कॉलेज if none. अब देखो जैसे ही ये देखो नंबर देख जाने पहचाने लग रहे हैं, पंद्रह पंद्रह नौ नौ, यानी वोवल दे रखा है, आपको पता है ए ई आई ओ आई ओ यू, तो वो पंद्रह किस पे आता है, ओ पे आ रहा आता है, ठीक है, और यहाँ पे ओ पे आता है, ठीक है, ए नाइन ई। तो मतलब इसने क्या करा, देखो वोवल तो इसमें दे रखा है पर हाईएस्ट वोवल करके दिया है, हाईएस्ट वोवल की प्लेस वैल्यू, ये तो इजीली मिल गया। अब देखो ये सी सी ए बी दे रखा है, ये किस तरीके से आएगा, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। ये देखो सी के सी क्या है, इसमें सी कहीं रिपीट है, गवर्नमेंट में नहीं है, छोड़ दो। सी का उल्टा क्या होता है, एक्स, वो भी नहीं है। तो मैं इफ़ से बनाने की कोशिश करता हूँ, इफ़ से ए कैसे बनेगा, नौ और एफ कितने पर आता है, माइनस करके देखो तीन, तब भी नहीं आएगा। देखो इसका कोई लॉजिक मैं सीधा बताता हूँ, काफ़ी अच्छा लॉजिक है, ये आपके एग्जाम में आ सकता है। इसने क्या करा है देखो, इसमें वोवल कितने हैं, एक, इसमें वो नन में कितने हैं, एक दो, कॉलेज में वोवल कितने हैं, तीन है, गवर्नमेंट में कितने हैं, एक दो तीन। तो मतलब कि जो वोवल दे रखे हैं ना, वोवल अगर तीन वोवल हैं तो तीन की जगह इसने तीन ना लिख के ना सी लिख दिया, लिख सकते हैं, और एक वोवल है तो ए लिख दिया, दो वोवल है यही आज का लॉजिक है। देखिए यहाँ पर आंसर दे रखा है, ये देखिए first letter of opposite place value, तो नंबर इजीली मिल गए थे, मतलब हाईएस्ट हाईएस्ट का आपका प्लेस वैल्यू दे रखा है वोवल का, ठीक है ना। हाईएस्ट ही एक बार चेक कर लेते हैं। देखो पंद्रह नौ कॉलेज, हाँ ठीक है। और इसके अंदर देख रहा है, देखो अगर एक वोवल है तो एक रिप्रेजेंट करेंगे, दो वोवल है बी, तीन है चार, डी सो ऑन। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो हाँ ये रहा, एक क्वेश्चन हो रहा है। देखो इससे क्या करना है, मोबाइल से तो आपको ये बनाना है थर्टी, कंपनी से ये, इज से ये, वेल से ये। देखो ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इस तरीके का क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है। क्या करना है इसके अंदर, देखो सबसे पहले मैं इसके अंदर देखो नंबर बढ़े हैं, नंबर बढ़े हैं तो नंबर छोड़ देते हैं फिलहाल। हम पहले इसके लेटर पे चलते हैं। देखो ई लिख दिया इधर, ई ई ये रहा, वाई ये रहा, इसको रेज करके दिखाता हूँ आपको। देखो ई ये लिख दिया, वाई ये लिख दिया, एस ये लिख दिया, एल, मतलब last letter as is it at as it is लिख के इसने लेटर लिख दी। ये तो बहुत ईजी था, पर नंबर कैसे आएंगे? देखो इज़ है, इज़ दो कैसे आएगा, जोड़ के तो आ नहीं सकता। देखो ना आई कितने पर है, नौ पर, एस कितने पर है, उन्नीस पर, इन दोनों को जोड़ोगे तो कितना आएगा, अट्ठाईस आएगा, हो नहीं सकता ये। देखो इसका लॉजिक बहुत अच्छा है, इससे लेते हैं। देखो इसमें कितने लेटर ऑफ काउंट, मतलब वर्ड में काउंट करोगे लेटर कितने हैं, दो हैं, इसमें कितने हैं, चार हैं, इसमें कितने हैं, सात हैं, इसमें कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः। तो देखो क्या करा इसने, छः का स्क्वायर करा, यानी कि जितने लेटर हैं उसका स्क्वायर करा, और जितने लेटर हैं उतने माइनस कर दिए, तीस आ गया ना। इसी तरीके से सेवन का square forty nine minus seven forty two, two का square four minus two two, चार का सोलह और चार बारह। देखो इस तरीके का अब लॉजिक बनता है। मैं इसका आंसर दिखाता हूँ। देखो काउंटिंग ऑफ, मतलब कि काउंटिंग ऑफ वर्ड्स का तो स्क्वायर कर दो जितने आपके लेटर दे रखे हैं, फिर counting of sum of word कर दो। इसमें जैसे पाँच थे, पाँच का मैंने स्क्वायर कर, नहीं पाँच नहीं छः थे, छः का छत्तीस, और कितने थे छः में से छः, छत्तीस में छः, इस तरीके से आ गया। और लास्ट लेटर का आपको ले ऐसी एज it is लिख रखा है, ये इस तरीके से आ गया।
नेक्स्ट चलते हैं। देखो ये देखो इस तरीके से ही हमारी क्लास यहीं पर एंड होती है। देखो जितने कॉन्सेप्ट थे मैंने फर्स्ट क्लास में आपको करवाए थे वो जाके देख लेना, और ये सेकंड में बच्चों को करवा दिया। अब हम क्या करेंगे, देखो आज अब हमारे जितने भी कॉन्सेप्ट थे होने थे वो हो गए। अब हम सवाल में सीखेंगे जो नए कॉन्सेप्ट्स आएंगे, क्योंकि देखो ये कोडिंग डिकोडिंग ऐसी है, ये रटने से तो आएगी नहीं, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना आपको आएगी। तो अब करना क्या है, देखो पहले अब मेरा एक टेलीग्राम चैनल पर ना पीडीएफ पड़ा हुआ है वो डाउनलोड कर लेना, दूसरा ये डाउनलोड कर लेना, और अब इन दोनों को कोशिश करना समझने की, और ना समझ आए तो वीडियो को देखना, कई बार दो तीन बार वीडियो देखो आसानी से समझ आएगा। और साथ में मेरा यूट्यूब चैनल है, इसको ज्वाइन कर लेना ताकि आपको अपडेटेड वीडियो यहाँ से मिलती रहे। तो देखो इस क्लास को तो यहीं पर एंड करेंगे, फिर मैं आपके साथ नेक्स्ट क्लास में मिलता हूँ, उसमें हम अब क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। अभी तक हमने देखो कितनी हमारे साथ पाँच क्लासें हो गई हैं। तो।